नमस्कार दोस्तों हमारी यूटुब चैनल में आपका फिरसे स्वागत है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे चक्की मोटर के बारे में कुछ जानकारे देंगे चक्की मोटर के जो कनेक्शन होते हैं सीरीज कनेक्शन होते हैं सिंपल कनेक्शन उसको बोलते हैं एक होता है प शेटार कनेक्षन जो होता है वह क्यों होती है रणिग कीरनिग की कोईल अग उसका व। जाता है एक से तीन एक तीन में कनेक्षन नखे दीए जाते हैंジ स्रीज इए से में ये स्टार्टिंग का पिन क्यों गिलिए जो connection होते हैं जैसे 4-4 paraile होती है उनको आपस में 11-13 में जोड़ा जाता है इसी तरह है से चक्की मोटर के अंदर चार सैट होते हैं रणीः में 4 startin में तो series में जब connection करते हैं तो 1-3 में उनको जोड़ा जाता था है चारओ करते हैं उसमें तो Series ही होते हैं लेकिन running गए अंदर पहले connection देते हैं, 2 set को अपस में जोडा जाता है और फिर क्या करते हैं कि आमने सामने की जो तार होते है न उनको फिर चार तारों को उनको 2 बना के बहार निकाल देते हैं पैलर हो जाते हैं उसको कई लोग डेल्टा भी बोलते हैं तो ये है सीरे जोर पैलर कनेक्शन ये खीक हो जाते हैं इसके पीछे कान क्या है देखिए कई चक्की मोटर होती है जो की 2 HP से 3 HP ये उससे जादा की भी होती है तो उसके अंदर सिंगल तार डाले ज हैं तो उन थारों का रसीस्टैन्स बहुत जादा होता है तो मोटर को ज्रय विल्टेज की आवशाटा पड़ती है तो मोटर ठीक थाख चल जाए इसलिए उसमें parallel connection देते हैं ठीक है अगर उसमें series connection हमने दे दिए single तार वाली motor के अंदर जिसमें single तार है running के अंदर अगर हमने उसमें series दे दिए तो दिक्कत हो जाएजी दिक्कत यह होगी कि resistance उसका बढ़ जाता है single तार का और फिर voltage देते हैं तो motor का कम ampere में ampere तो बहुत कम लेती है voltage तो बहुत कम खाती है लेकिन ताकत नहीं दे पाती HP नहीं दे पाती single तार पे ठीक है तो कारण यह होता है इसलिए उसमें हम फिर पहलर connection देते हैं अब बात करते हैं series connection की तो series connection उन motor के अंदर देते हैं जिस चक्की motor के अंदर double gauge है या triple gauge है जिसके जिनके अंदर resistance बहुत कम है तारो के अंदर अगर resistance कम होगा तो motor ampere ज्यादा लेगी power तो देगी ampere ज्यादा लेगी ampere ज्यादा लेगी तो आपकी जो cable है वो फिर hit होके पिंगलने लगेगी cable भी पिंगलेगी bill भी आपका ज्यादा आएगा बहुत ज्यादा reading निकलेगी और motor आपकी heat होगी लेगी power ताकत बहुत ज्यादा देगी ठीक है तो जो double तार या triple त और यहादा है जिन मोरों के अंदर connection series की होते हैं उसके ampere जो होते हैं काफी कम देखने को मिलते हैं और उसमें double तार मोटर के अंदर होते हैं लेकिन मोटरों में single तार होते हैं उसमें parallel connection आपका है अगर हम उसमें series connection देंगे तो voltage भी कम खायगा ampere मोटर कम लेगी और ताकत तो उसके rpm है 430 rpm होते हैं वो भी आप motor पूरे नहीं देगी और फिर दिक्कत होगी ज्यादा voltage के अंदर चलेगी अगर उसमें सीरीज गनेक्षन दे देते हैं तो ही हम उसको चलाने के लिए अगर हम सीरीज में चलाना चाते हैं तो सिंगल में चलेगी लेकिन मोटर लोड नहीं लेगी फिर उसमें हमको टू-फेस डालना पड़ेगा दो फेस डालने पड़ेंगे सिंगल के जगे फिर टू-फेस के अंदर उसको आप आराम से चला सकते हैं कई लोग करते हैं जैसे कि कोई मोटर पैलर में आई है रिवाइड हुई और वोल्टेज कम आ रही है या उसे टू-फेस में चलाना चाते हैं ठीक है जो उसको टू-फेस में चलाना चाते हैं तो फिर वो कनेक्शन करते हैं पैलर को सीरीज में कर देते हैं तो टू-फेस में मोटर आराम से चलती है तो यही कायन होते हैं पैलर और सीरीज के कनेक्शन करके अगर आपको तो आपने भी कोई motor rewind की है, पहले उसमें single tar था, आपने double कर दिया है, resistance काफी कम हो गया है, और motor MPR जादा ले रही है, तो आप भी उसे series में करके उसके MPR को कम कर सकते हैं, तो बस यही कारण होता है कि MPR और HP का management करने के लिए उसको fix करने के लिए connection किये जाते हैं, कई motor के अंदर data बदल देते हैं, double tar करते हैं, और फिर motor MPR जादा लेती है, फिर उस motor का connection सीरीज में क्या जाता है, जो motor जादा MPR लेती है, ठीक है, क्योंकि resistance वहाँ पे काफी कम हो जाता है, और जिन जिन motor में जादा resistance होता है, तार बहुत ही बारिक होते हैं, या single tar होते हैं, तो उसमें फिर पैलर connection मोटर के अंदर दिये जाते हैं, या फिर voltage कम आती है, आपके घर के अंदर, आपके motor के मान लीजिए, पैलर सीरीज connection है, और voltage काफी कम मिल रही है, तो आप उसे पैलर में करके चला सकते हैं, बहुत अच्छा system है, बहुत अच्छा जुगाड है, तो बस यही कारण होता है, कि motor का जो एंपियर होता है, और motor का जो data होता है, उसके इसाब से यह connection किये जाते हैं, तो आज की वीडियो में बस इतना ही, उम्मीद कहता हूँ, आप काफी समझे होंगे इस वीडियो से, अगर आपको फिर भी कुछ भी कॉन फिजाने तो कमेंट कर सकते हैं, तो यह छोटी सी वीडियो है, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों सेर के चैनल को सस्क्राइब करें, फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ, जैने जैवाद,